इसकेसिंग टुडेशन आप पार्टनर पूरा एडमेशन आप पार्टनर डिसकर्स करेगा कैसे सॉल्व करता है इच और एवरी स्टेप बाइस टेक तुम लोग मेरे साथ साथ नोट्स भी लिखेगा और आइवोग तुम लोग का पूरा एक क्वेशन में क्या-क्या मैक्सिमम चीजें मिल सकता है क्या स्टोरी चलेगा वह सारा में स्टेप बाइस टेप क्लियर करता जाओंगा ठीक है फैडिंग देगा अपन एडमीशन ऑप पार्टनर कि अग्युद्ध अपने अब देखो क्या होता है यहां पर जबीभी पार्टनर एडमीट होगा मिन्स हम लोगा री कंस्टिटूशन आप पर पार्टनर्शिप होने वला है नया एग्रिमेंट ड्राफ्ट करना पड़ेगा तो जब जब आप नया एग्रिमेंट ड्राफ्ट करते हो सर्टेन बेसिक चीज़े जो आपको पता होना चीज़ सबसे पहले जबी भी एग्जाम मे का क्वेशन आएगा फॉलोइंग स्टेप्स को लिखके रखो उसी केटेगरी से आपको क्वेशन सॉल्व करना है फॉलोइंग स्टेप्स और रिक्वाइट टू भी फॉलोड वाइल स्ट्रॉल विंग क्वेशन से रिलेटेड टू एड्मीशन और पार्टनर कोई भी क्वेशन हो यह आप यह स्टेप्स फॉलोग करोगे तो कभी मिस्टेक होगा ही नहीं नमबर वन कैलकुलेट गेनिंग सेक्रिपाइज रेश्यो तो इसमें हमने पड़ा था कि नया वाला पार्टनर आता है और यह नहीं बताया कौन सा पार्टनर कितना शेर करेगा डैट मिस्ट ओल्ड रेश्यो विल बी और सेक्रिपाइज रेश्यों उस कंडिशन में कैलकुलेट करने का जरूरती नहीं ठीक है लिग के रखना है अब और आता है लोड़ रेश्यों और स्टरिपशियं रेश्यों इने कैसंतर्ड सेक्सरिपाइज प्रहा है इस कैना है बीजिध देश्यों बीजिध की अधakukan बीजि़ जुतलेश्यों इसक्स्यों को में बाह्त साथ चाह्त hyped ट रेश्यों के धु इस्धूनर क्रणल के खिके ए कि भी करने का जरूरत नहीं है इफ क्वेस्टिन में आपका कुछ भी नहीं पता रखा डेट मेंस ओल्ड रेश्यों हमेशा सैक्रिपाइजिंग डेश्यों होगा कि अ कि अ कि अ कि नमबर टू कि प्रेपैर कि रीवेलवेशन एकाउंट मैं तुम लोगों सिखा दूँगा कैसे रीवेलवेशन एकाउंट बनाता है ठीक है कि या पिर इसके एक सकेट आपने लिग लिया तो कोई बात नहीं एक चीज़ रिक्वाइर्मेंट पार्ट पढ़ना पड़ेगा रीड दी रिक्वाइर्मेंट पार्ट अब बोलं नहीं पूरत画 रीवेशन इते हैरो पर रीप्वार में पार्ट वेशन पार्ट अक्वाइर्वे जय्क्ति पार्ट पैर्ट वेशना पार्ट जै रीवेशन नीन बट्त्ट कि इन दी बूक्स केंदी अल्टर्ड और नॉट मतलब बैलेंशिक क्वेशन देगा आपको इस आप क्वेशन में दिया हुआ बैलेंशिक की वैल्यूस को चेंज कर सकते हैं विद यूर अकाउंटिंग एंट्रेस तब तो नो प्रॉब्लम नॉर्मली सॉल्व करेगा लेकिन एथी इफ नॉट तब सारा का सारा टरंजेक्शन रॉलमि एपट इस पर गेंग साथिफाजिंग रिशु ती अिपनोट थैं औल डिटरंजेक्श बिल बी इचिस्टें ती इच्शे बेट्विन पार्टनर्स एस पर देर गेनिंग सेक्रिपाइज रेश्यो अधर्वाइस नॉर्मली जैसे सौल करता अपन वैसे ही सौल परेगा एग्मिशन के क्वेश्चन बोग्ग बोग्यार्व ओक यूम्टर्व दिक परेणो करत रेच़्िछ उनक्ति अंद्या चात त। रुष्चन पर थूरोलास्वशन ता थक्रिण इस उनक्ति विल्श्य ब्מקति अपरेण एद्वश्य एई शेते दिड़ में परेंग्ज और जा सफरेण। रिवर्यस्न अकाउंट और कि में मोरेंड्म री वेलवेशन एकाउंट कभी-कभी क् talented आपको कुछ नहीं बोलेगा तो नॉर्मल रिवेलवेशन ऐड़्यों बनाएंगे लेकिन कभी-कभी इंक सिव केवरेशु बोलता है प्रिपेर मेवाइनडम रिवैलेशन एकाउंट जब मेवाइनडम रिवैलवेशन एकाउंट बोलेगा तो यहीं करता है फ्राप्रेटर लॉस ही करता है कि अब लिखना इस में प्रेयर एइफ then profit or loss on revaluation will be distributed to the old partners in their old profit sharing ratio if revaluation account is prepared then profit or loss on revaluation will be distributed to the old partners in their old PSR but if memorandum revaluation account is prepared then profit or loss on revaluation will be first distributed between old partners old ratio then again after reversing the transactions any profit or loss will be distributed will be distributed among all the partners all the partners including new partner all the partners as per their new profit sharing ratio as per their new profit sharing ratio here here you can just reverse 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 लिखना सीखेगा ज्यादा कुछ वैसा है नी लंबा जोड़ा complicated बट स्टिल कभी कभी इंस्टीट पूछ लेता आपसे exam में कि memorandum revaluation account बना तो जब memorandum बोलेगा तो वही बनाना पड़ेगा दो आपने revaluation से solve बरके आया answer correct है सब कुछ correct है there is a chances वह marks cut कर ले आपका लिकोल जब वो बोल रहे memorandum तो आपको memorandum टाइक में ही बनाना पड़ेगा डिस्ट्रिबूट करेगा जो चीज़ डेबिट में लिखा उसको credit में लिखेगा जो प्र प्रॉफिट लॉस आया उसको new partners में बाटेगा मतलब इंक्लूडिंग न्यू पार्टनर पहले ओल्ड में जाएगा फिर reverse करके जो भी result आएगा उसको हम लोग सारा पार्टनर्स में बाटेगा एस पर देन्यू प्रॉफिट शेरिंग रिश्यो अल्टिमेटली नेट इंपक्ट वही हो रहे है जो इस केस में किया हो यही रहे बस इसमें बस थोड़ा सा उल्टा-बुल्टा कर दिया अब कंसेप आपका बुक कवर कर रहे है दो एक्जाम मे सब्सक्राइब करेक्ट आएगा तुम्हारा कोई लॉजिक ने पार्टनर्स का नेट इफेक्ट ही आता इससे भी पदा नहीं क्यों इन्होंने यह डालके रखा है अब फाल तुब डालके रखाए जरुवत भी नहीं था इसी से काम हो रहा था तो इसका क्या जरुवत है उ पाए नहीं है तो पहला स्टेप में अपन को क्या करना है गेनिंग सेक्रिवाइजिंग रेश्यों निकालेगा सेकेंड में क्वेशन रीड करेगा और देखेगा क्या हम वैल्यू को अल्टर कर सकते है क्या या पिन नहीं कर सकते तो सब कुछ हमारा जो भी एक चीज़ यान रखना वाल प्रिपेरिंग रेवालेशन अगाउं वी शुट फोकॉस only on the additional information given below the balance sheet बैलेंशीट के नीचे जो एडिशनल इंफरमेशन दिया बस उसी के बेसिस पर इवैलेशन बनेगा बैलेंशीट पर फोकस करने का जरूरत ही नहीं है क्लियर है चार-पांच वार यदि आपने स्टेप्स को अपने माइंड में रीड कर लिया तो जब आप एड्मिशन का प्रॉपर क्वेश्चन सॉल्व करोगे कोई गलती नहीं करोगे तब प्रॉब्लम इस दर कि आप क्वेश्चन से कंसे बिल्डब करने का कोशिश करोगा और वहां प प्रिपेर पार्टनर्स कापिटल एकाउंट प्रिपेर पार्टनर्स कापिटल एकाउंट अब इसके अंदर में क्या क्या करेगा सबसे पहले तुम कि नंबर ए कि बैलेंस ब्रॉट डाउन करेगा अपन सबसे बिले पार्टनर्स कापिटल में बैलेंस ब्रॉट डाउन करेगा कि नंबर भी ट्रांसफर प्रॉपिट और लॉस और रिवालुएशन कि तुप पार्टनर्स कापिटल अकाउंट सबसे पहले ओपनिंग बैलेंस उसके बार ट्रांसफर प्रॉपिट और लॉस और रिवैलेशन तुपार्टनर्स कापिटल अकाउंट झाल अकाइ झाल थाइ त्हर्ट थाँ थाइ झालशन and transfer all the accumulated profits and reserves after adjustment अब यह accumulated profits and reserves क्या क्या होता है ठीक है आपको accumulated profits and reserves बेसिक जो जो question में दिख सकता है मैं उसी के नाम लिख रहा हूं बैलेंशिट दिया हुआ रहेगा लाइबिटी साइड एसेट साइड इप आपको यह सारे नाम मिल रहे हैं जैट मिन्स वह accumulated profits and reserves है जैसे जैनरल रिजर्व लिएबिलिटी साइड में प्रापिट अन लॉस अकाउंट मतलब यह प्रापिट है वाग्मेन कंपेंसेशन रिजर्व इन्वेस्टमेंट लॉक्ट्वेशन रिजर्व एनी अदर रिजर्व एन एसेट साइड में आपको मिल सकता है क्या है क्रेडिट पैलेंस हुआ तो लाइबिटी साइड में और डेबिट वैलंज वते ऐसेट साइड में आएगा पृपिट और रिख का डेबिट वैंस हुआ तो एशेट साइड म का देट मींस लॉस पिर आपको मिल सकता इधर में एड़र्टाइजमेंट इसस्पेंस प्रेलिमिनरी एक्सपेंसेज एड़्ट विल का एडजस्मेंट अल्रेडी तुम नोग सीख चुक्यों तो गुडविल भी वैलिक देता हूं इफ आपको यह सारा चीज बैलेंशित में दिख रहा है तो इससे रिलेटेड कोई एड़्जस्टमेंट है तो पहले वह कर लेगा और उसके बाद उसको पार्टनर्स कापिटल में ट्रांसफर कर देगा थ्यान रखना बिजनस का लाइबिलिटी जबी आप पार्टनर को देता है तो बताओ पार्टनर का कापिटल बढ़ेगा या कम होगा बिजनस का लाइबिलिटी तुम पार्टनर को दे रहे तो पार्टनर तुम से पैसा मांगेगा या पार्टनर तुम लोग पार्टनर से पैसा मांगेगा वेरी गुड एक तो लाइबिलिटी भी दो तुमको किसी को पैसा भी चुकाना है और तुम वो उसको दे रहे जैसे क सपोस्ट तुम्हारा एक उधारी है दस हजार तुम बोला भाई आप पैक कर देना हम पैक करेगा दस हजार उपर से सामने से तुमको पैसा भी दे PM-1 हम लोग बिजनस का लाई ब्लीटि साइड उसको दे रहेंगा तो इससे क्या मांगीगा पार्ट्न लोगपाइसा रहे हैं लोग पाके रहे हैं तोपलोग हम्ство का लाई ब्लीटि लेकि जा रहा है तो आप लोग पैसा देगा फिस्थ से निवम्ह Base हीटी पार्ट का कोई भी चीज़ पार्टनर को देता है तो थो पार्टनरस विलीट और जब भी आप एसे पार्ट देता है किसी को तो हम लोग उससे लेगा पैसा इंस बाटनर्स कापिटल विलबी डैबिटेड हो जाएगा वो क्लियर यह चीज़ बिजनस इन कॉर्परेशन से पहले जो खर्चा होता है यानि बिजनस सेट अप करने के लिए जो जो खर्चे करते हैं उसको बोलता हम लोग प्रिलीमिनरी एक्सपेंसेस इस जस्ट लाइक डैपर्ट रेवेन्यू एक्सपेंडिचर देबिट बैलन्स मतलब को बश्बस दस्ajat में तो लॉस इस एसेत साइड में दिया वाई पी आनल का मतलब वो लॉस है और हो लाइबिलिटी साइड में है मतलब वो प्रॉपिट बिजनस का अब हाँ कि यहां तक क्लिया रहे है तो अब बनाओगे सबसे पहले क्या करोगे ओपनिंग बैलेंस लिखेंगे रिवेलेशन का जो भी प्रॉफिट लॉस हुआ वो ट्रांसफर कर देंगे फिर हम लोग बैलेंशिट को चेक करेंगे क्या बैलेंशिट में कोई ट्रीटमेंट पॉर प्रीमियम ऑफ गुडवेल प्रीमियम पॉर गुडवेल उसको डालना पड़ेगा सबसे पहले गुडविल का ट्रीटमेंट करना पड़ेगा नेक्स्ट कैपिटल एडजस्टमेंट जैसे क्वेशन बोलेगा उस तरीके से हम लोगों कापिटल को एडजस्ट करना पड़ेगा एंड लास्ट बैलेंसिंग कि विर अपन उस लेजर को बैलेंस कर दे वह आएगा विद्ध टाइम बदाएगा अभी जस्ट लिखके रखो अभी हम एग्जिस्टिंग पार्टनर भी गेन कर सकता है को जरूरी तोड़ी नहीं है क्या चीज़ नहीं यदि सपोर्ज दो पार्टनर जिसका प्रॉफिट शेरिंग रेशियो और क्वेशन बता दे नियू रेशियो यह होगा तब हम लोग को ओल्ड माइनस नियू करके गेनिंग सक्रिपाइजिंग निकालना पड़ेगा या पिर हां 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 ओल्ड इस गोल्ड अरे यहां पर ओल्ड इस गोल्ड वाला खानी तो पता है बोलते होंगे एक तो सेक्रिफाइस कर रहे है उपर से ओल्ड इस गोल्ड अठीक है सुना है ऐसे प्रोब यह सुना वाए कि ओल्ड इस गोल्ड जितना पुराना होता है उतना अच्छा थोस मजबूत होता है इस सब्सक्राइब बैठाने पढ़िए को बैठाने तुमाइब दिमाग में सब्सक्राइब बैठाने पार्टनर्स कापिटल अगाउंट पर आलिया और लास्ट एप प्रिपर बैलन शीट प्रिपून 설ट प्रिपेड प्रिया तुमादय कराउंट चर प्रिपेड बैलन शीट ए कि विद्धी है पॉप बैलेंशीट कि इवन इन क्वेश्चिन आपको जस्ट यह पांच स्टेप्स फॉलो करने है एंड एड्मिशन का सारा क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा फिर से देखो एक बार पांचो स्टेप पढ़ता है पहले स्टेप में मैंने क्या बोला कि वी विल कैल्कुलेट गेनिंग सैक्रिपाइजिंग रेशियो लेकिन एधी क्वेश्चन में नहीं बताया नया वाला पार और देखेगा कि मांगा किया है कि नया बैलनेश इस जो बनाना है वित न्यू फीगर्ज या फीर फीर फिर फीर फीर्ट वैल्यूज रंती से लेगा और सेक्रिपाइजिंग को अच्पनर को दे देगा याश्र की बिज़नस की वेल्यूज को छेड़ कानी नहीं किया वर प रिवंवेशन या फिर मेम् मॉरेंडम रिवंवेशन एकॉट बना के profit लोगा वो profit लो बाट देगा हम लोग oldkoml पाटनर old रिशियो में यहां लिकन लोगने से ओल्डर वान रुड़्ड रिशियो में हमेशा दिया राखना और करेगा पहले में बाट दिया देन höजर्स करें लोग क्या करेगा न्यू फाइटनर न्यू रैशेट में बाटेगा कि अ कि यह डेच बैटनर्स कैपिटल अबनाने अपने को पर्टनर्स कैपिटल में सबसे पहले क्या लिखेगा ओपनिंग बैल banget उसके बाद रिएवैलेशन का जो प्रॉपिट लॉस हुआ है वो ट्रांस्वर करेगा नंबर थर्ड पैलेंशीट के अंदर जो एक्युमुलेटेट प्रॉपिट्स एंड रिजर्व उसको पार्टनर्स कैपिटल में डालेगा आफ्टर एडजस्टमेंट आफ्टर एडजस् से सब्सक्राइब एड़ीक कैपिटल अबनेश्व नूप्रॉपिंट रिजस्टम या फिर बैंक मैं मिनीमं रेश्यों मिनीमं बैलेंस इतना होना चीए तो वो सारा चीज अपन करेगा कैपिटल एडशस्मांट नहीं के दाइज चीज को पाट्नर के टीक साइड में चला जाएगा अरे तुम मी देखो बिजनस का चेंडरल रिजव पाटेगा तो जनरला लिजव एक लाइबिलीटी है अब उसको तुम बाट रहे तो जंडरल डेबिट होगा किसको मिलेगा पार्टनर्स को मिलेगा हाँ लोन नहीं यह प्रॉफिट से लिए उनीक ही हग था जो बिजनस ने अलग से करके रखा है जितने भी रिजर्व होते हैं वो बनते प्रॉफिट से हैं पियेनल एप्रोप्रियेशन से तो हमने पार्टनर में नहीं बाठके उसको बिजनस में अलग करके रखा था अब पार्टनर मिलके फिट से बनाएंगी तो यह हम लोग जो बिजनस का प्रॉफिट पुराना प्रॉफिट उसको हम लोग पार्टनर में पार्ट रहे तो प्रॉफिट देने से पार्टनर का कैपिटल बढ़ेगा और यहां पर क्या लॉसेज हैं डैबिट साइट में सारे है तो यह है आपका बेसिक जो पार्टनर्शिप एडमिशन के क्वेशन में आपको ध्यान में रखना है अब यहां पर कुछ-कुछ बेसिक इंफॉरमेशन जो हम लोग कैलकुलेशन सीख लेता है ताकि क्वेशन इजी ली होगा अब सबसे पहला चीज अब उसके बार में देखो स्टार्टिंग आप दाडमिशन कैसे करेगा चेक करना कि नया वाला पार्टनर जो आ रहे है नया वाला पार्टनर जभी बिजनस में आता है वो दो चीज़ लेके आ सकता है एक कापिटल एक गुडविल का हिस्सा कापिटल लाए जरूरी नहीं चीक है कंपल्सरी नहीं है कहीं लॉम में नहीं लिखावा कि आप नहीं पार्टनर किसे पर्म के बन रहे हो और आपको कैपिटल लेके आना ही पड़ेगा कहीं नहीं लिखावा लेकिन प्रीमियम फॉर गुडविल यानि जो एक्जिस्टिंग पार्टनर ने फॉर्म का प्रेयर टीसनर नहीं लिखार सकतेश्टा है अधिए check capital is bought by new partner capital is not introduced पाई न्यू पार्टनर नया वाला पार्टनर कापिटल लेके आ रहा है या पिन नहीं लेके आ रहा है उसका मर्जी इप वो कैपिटल लेके आएगा तो क्या होगा बिजनस क्या एकाउंटिंग एंट्री करेगा ज hell बेंक एकाउंट डेबิट और कैश्ट डेबिट कैश में लाएं तो new partners प्रेटेटल एकाउंट जब वह लाएगा तो क्या करेगा बैंक एकाउंट डेट न्यू पार्टनर्स वह उसका नाम आजएगा एक से तो एक्स वाई यह तो वाई राम रही मैं तो रहीं जो भी नाम होगा उसका नाम आ जाएगा कॉरेस्पोंडिंग लिए हम लोग उसके कापिटल एकाउंट में क्रेडिट साइड में लिख देगा वाई बैंक या कैश क्लियर है कि इप नहीं लेके आएगा तो क्या करेगा तो कि मों एंट्री नहीं लाया तो नहीं लाया कोई बात नहीं अब एक चीज ध्यान लगना जा अब एक चीज धनकना, sometimes new partners loan already given to firm इस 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 कापिटल मतलब पार्टनर बनने से पहले उसने फॉर्म को एक लोन दे रखा था सब्स पांच लाक रुपे का अब पार्टनर बना रहे हैं तो वह बोलता है एक काम कर रहूं मैं पैसा क्या ही लेक्या हूं औरेडी मेरे तो फन्स से पांच लाक मिलना है मेरे पांच ले उसको आप लोगा आज से यह माल लेना कि इतना पैसा मैंने बिजनस में इन्वेस्ट किया है तब क्या करोगे बताओ जर्णल एंट्री इस सिनेरियो में जर्णल अपन क्या करेंगी लोन टू कैपिटल अब यह पैसा नहीं लेके आएगा बिजनस में जो एक लाइबिलिटी था लोन जो भी नाम का लो पाटनर्स लोन एकाउंट डेबिट टू पाटनर कापिटल एकाउंट हां अरे पैसा तो देना ही पड़ेगा ना उसको कभी ना कभी बस लोन होता है तो हैड़ेक ज्यादा रहता है हर साल इंट्रेस्ट दो यह करो वो करो अब जब कैपिटल हो गया टेंशन प्री तुम भ मालिक हम भी मालिक दूबेंगे तो सब साथ में डूबेंगी कि क्लियर लोन हट जाएगा बैलेंशीट से पहले हाँ क्रेडिटर था अब हमने उसको पाटनर बना लिया तो क्रेडिटर खतम और उसका पैसा विल भी टर्म डैस क्यापिटल है ऐसा सिनेरियो भी आपको मिल सक करता है जब भी नया पार्टनर आएगा तो चेक करना पड़ेगा प्रीमियम और गुड्विल अब एक बात बताओ प्रीमियम पर गुड्विल निकालते कैसे हैं अब यू कैलकुलेट प्रीमियम पर फुड्विल यस गुड्विल अब देपर्म कि जो वॉक्न का गुड्विल है इस अभी फॉर्मी नियु पार्टनरर सेर तके प्रीमियम फॉर्वार अब क्यूंभ यह का गुड्विल कौन सा गुर्विलाज़ू एक उन्हों परचीस और होता सेल्फ जिनेरेटेटिड ये सेल्फ जनेरेटेड विकॉस परची रहे सेल्फ जनेरेटेडD विए सेल्फ जनेरेटेडड गुडविल कैसे पता चलेगा कि यह सेल्फ जनेरेटेड या पर्चेस्ट है यह इस इफ इन्फॉमेशन डिलेटेड टू कुट्विल इस गिवें फिलो दी बैलेंशीर या आउटसाइड दे बैलेंशीर इट मिन्स वह सैल्फ जनेरेटेड ए अंदर दिया वह तो वह पर्चेस्ट अब यह चेक करना पड़ेगा क्या यह प्रीमियम पर गुडविल न्यू पार्टनर ब्रिंग्स ही शियर ओप गुडविल कभी-कभी वह पैसा लेके आ जाएगा अपने हिस्से के गुडविल का और कभी-कभी वह लाता ही नहीं है न्यू पार्टनर दस नॉट ब्रिंग कि इश्यर ओप गुडविल यह तो कंपल सरी है उसको देना तो पड़ेगा अब इतना माथा पड़ी नीचे डारेक कैपिटल से ले लेगा यह सब कुछ नहीं हो था घूम फिराके तो कैपिटल को इंपैक करता है तो करेंट करेंट बच्पन में सिखाता है तुम लोग करे कापिटल से करेगा हाँ को अच्छे से फोकस कर लेना कि फिक्स कैपिटल मेथड का तो नहीं हुआ तो सारा ट्रांजेक्शन ही करेंट अकाउंट से होता है बड़ी नॉर्मल क्वेशन है फ्लक्ट्वेटिंग कैपिटल का है तब सब कुछ कैपिटल अकाउंट से करना अब को भी बहुने का ऑल्ड किसको मिलेगा सेकारी पाइजिंग पार्ट्न और तो गेन फाट्न लेए आरा रहे है कि अlar कुछ भी लाता है किसको मिलेगा सेक्री फाइजीन करेगा एन्यों बसक्रेटर का पैसा ले के आ रहे है तो बिजनस में पैसा आएगा to sacrificing partner capital account being either be narration or another being loan converted as capital being goodwill adjusted अब इस नया वाला partner goodwill का पैसा नहीं लाया तब अपन क्या करेगा उसका capital से ले लेगा जितना हम लोगो चाहिए और sacrificing partner को दे देगा ये current account current account भूल जाना हाँ gainer to sacrifices ही होगा ultimately तो क्या करेगा new partner capital debit to sacrificing partner capital हो जाएगा हो जाएगा होने तूब हो उस लेवल में सिखाया जाता है logic होता है कि नया नया पार्टनर आता है फिर उसको लगेगा कि हमसे तो गुडविल लेने के लिए तुम लोग पार्टनर बनाया है गलत नहीं अभी भी कर सकते हैं अरे अल्टिमेटल घुम कुमा के ज डालता है जरुवत नहीं पहले तुम करेगा पैंट टू प्रीमियम फॉर गुडविल फिर प्रीमियम फॉर गुडविल तो सैक्रिपाइजिंग पार्टनर तो डारेक्टी करेगा अब हम लोग सीए बनने वाले ना वहां तो थोड़ा मार्क्स मिलता है वो सब जनल एंट् इतना मैं बोल सकता अभी तक तो बड़ा क्रिश्चिन जितना भी आ है लेजर एकांट का आया है समझ में आया जभी भी नया पाट्टनर आएगा तो दो चीज ए एक तो वह प्रीमियम प्रूस्ट लाया है तो बैंक तो सेक्रिवाइजिंग पाट्नर और नहीं लाया है था नया पार्टनेर जिब आता है उसका काम हो गया अब खिस्टिंग पार्टन्र का का कैम करना था एबसिस्टिंग virus लोगो अपने को आता ओलड रेशियो निए चूरडो तुछ एक्षट कूछ नहीं देते को लोकि बी आंपने सीख तो सारा स्टेप्स को फिर से पढ़ो चितना बार रीड करेगा उतना बार दिमाग में प्रिट हो जाएगा फिर जब अपन प्रेशन सौल करेगा ना उसी प्रोसेस से सौल करेगा और प्लेस यह वाला चार्ट भी रीड करो एंड देन अम लोग भी रिवैलेशन पूरा समझे में कभी आपसे रिवैलेशन का चैनल एंट्री आया तो क्लैरीटी रखना इपी नोहाँ टू प्रिपैर लीजर एकाउंट वी केशली जडर्न एंट्री ओल्सो रिवैलेशन कुछ नहीं है एक नॉमीनल नेचर अगांट है नउमीनल नेचर एकाउंट है तो नॉमीनल इंकम्स एंगें यही रूल होता है उसका यानि यहां पर भी वही है इप आपके बिजनस में री वैलिवेशन की वज़े से कोई भी नुकसान हो रहा है खर्चा हो रहा है तो हम लोग क्या लिखेगा डैबिट साइड में इस तरह पाते हैं लॉसिस ए और इस तरफ घ्रइंजक ऑब बिजनस को किसका करते हैं इंकम्स का रीवेलेशन करते हैं यह रीवेलेशन ऐस अंड लेंडि का हो तो जब आप assets and liabilities को revalue करोगे एक होगा assets और एक है liabilities इसको revalue करना है हम लोगों अब revalue करने से या तो उसका value बढ़ेगा या फिर value खटेगा तो asset का value या तो बढ़ेगा या फिर खटेगा similarly या तो liabilities बढ़ेगी या फिर खटेगी यही हो सकता है उससे रदा scenario हो ही नहीं सकता तो एक बात बताओ business में asset बढ़ने से फाइदा है या लुकसान फाइदा है तो जबी भी assets increase होगा किस तरफ लिखेगा credit side नहीं by asset account जो भी asset का account होगा जितना से increase हो रहा है वह वैल्यू कि अच्छे क्या हूं तो कि इस इंक्रीज हो रहा है तो business के लिए profit है किस तरफ लिखेगा credit साइड में लिखेगा and assets decrease हो रहा है decrease कोई भी रिजन हो सकता है कि हमने रिवैल्यू किया या डैप्रिशेट किया तो decrease होने से किस तरफ लिखेगा इस लॉस यहस्टू एसट एकाउंट क्योंकि मेरा एसेट का वैल्यू डिक्रीज हो रहे है कि लाइबिलिटी बढ़ना बिजनस के लिए अच्छी बात रहे हैं पूरी बात नुक्सान लॉस तो किस तरफ लिखेगा और लाइबिलिटीज कम होगा तो कोई अन्रिकॉर्ड धिसेब था बिस्नस में वा त्ट विव मनाई अन्रेकॉर्ड व्यकॉर्ड आसेब आप जिसको अमने अभी सक रिकॉर्ड नहीं करका अब रिकॉर्ड करना तो एसेट्स रिकॉर्ड करोगे तो अच्छी बात है और अन्रिकॉर्ड डिड 얼sw姊 ऐसेट कि एफ को नडिकॉरड़ाड लाइबलिटी था टो टू कि एन डिकॉड़ अपर ना पड़ीड़ प्रॉविजनफे डॉटफुल लिट्स बिसनस बिनूज प्रॉविज्जब तो थ्यान रखना एक प्रोविजन बढ़ाने के लिए तो इडिस nggak रभ़ोगे प्रोविजन ऐग इनक्रीज करना है तो यह ब character कर नहों कि यह सब करने के पाद जो भी प्रॉफिट लॉस आएगा मतलब इफ क्रेडिट इस हाइर देबिट साइब इसका मतलब प्रॉफिट हो रहा है तो प्रॉफिट होगा तो पार्टनर्स को मिलेगा और लॉस होगा तो प्रॉफिट होने पे री वैल्यवेशन का जो प्रॉफिट डिस्टिब्यूट करोगे जर्नल एंट्री क्या होगा री वैल्यवेशन अकाउंट डैबिट टू कौन सा पाटनर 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 और रेशियो तो पाटनर्स कापिटल एकांट प्रॉफिट डिस्टिब्यूटिब एन इप लॉस होगा तो उस तरफ आजाएगा बाई लॉस डिस्टिब्यूटिब डियान रखना ओल्ड पाटनर ओल्ड ओल्ड रिश्यो मे जाता है यह होता है सिंप्ली रिवैलोवेशन अकाउंट यान्नी डियान रखनां रिवैलोवेशन पूmp और साथ साथ कभी-कभी इंस्ट्डिट आप से पूछ लेता है दिए क्लियर के साथ कभी-कभी इंस्ट्टिट आप से पूछ लेता है मैमोरेंडम रिवेलवेशन अब यह क्या है कानसी चिडिया का नम करेंगा और एक तरीका है उपर जो काम किया वही चीज़ को रहा है लेकिन कभी कभी बोलेगा प्रिपेर एया मैमोरेंडम रिवैलवेशन ऐकाउंट नाम बदल गया क्या हो घाखिस्च तो पहले जो आपन करेगा ना एक नोर्मल रिवैलवेशन ऐकाउंट जैसे करता है वैसे ही करेगा मैमोरेंडम रिवैल पिकंव जो चीज रिवर्स डैबिट किया उसको अपन क्रेडिट कर देगा यानि बई एसेट आकाउं से डिक्रीस यानि पहले जिसको अभी टैबिट साइट में लिखा था उसको हम वह लोग क्या कर रहे साइट में लिक रहे है कि यह पहले सीधा करके बाद में उल्टा कर देना है वाई लाइबिलिटी इंक्रीज कि वाई अन्रिकॉर्डेड कि लाइबिलिटी कि वाई प्रोविजिन पॉर बैट डेट्स जो मेरा प्रोविजिन इंक्रीज हो रहा है यानि जो चीष डेबिट साइड में लिखा था आपने वो सारा अपन क्या करेगा क क्रेडिट में लिख देगा और जो क्रेडिट में लिख ए उसको डेबिट में लिख दो झाले से चाहता है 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 फिरो फरेक वैटासरे पारी हिर करें से पैट है वैश छैकर सो इल मे Mimi म है जिसकी उलटा उलटा किया तो जो चीज पहले प्रोफिट में दिख रहा था वह तुम्हारा लाउस में दिखेगा अब तुम्हारा डेबिट से जादा आ जाएगा है तो हम लोग क्या करेगा इधर कर देगा जा बाइग partners capital इधर तो क्या हो रहा था old partner old ratio में right यहां क्या होगा all partners new ratio पन गया आपका memorandum revaluation account नहीं यदी लॉस हुआ था पहले नॉर्मली तो फिर उल्टा करेगा तो profit में convert हो जाएगा ना ultimately same impact हाँ लास्ट में partners capital में आपका net amount आ जाते हैं मतलब यह क्या हुआ एक बार आपने पार्टनर्स के capital को credit किया एक बार पार्टनर्स capital debit हुआ इसे बनता है पूरा का पूरा एक बार capital account में सिर्फ ओल्ड पार्टनर का credit साइड में आएगा और एक बार क्या होगा तीनों पार्टनर करना है आप पार्टनर को मिला के debit साइड में आएगा यह दो बार बैलेंसिंग करना पड़ेगा वेन्यू प्रिप्रेर में मेमारेंणम रिवल्विशन एक बार नॉर्मल बैलेंसिंग और एक बार उल्टा-उल्टा जब आप उल्टा-उल्टा करोगे तब आप लोग पार्टनर ओल्ड रेश्यो में नहीं करोगे सारा पार्टनर एस पर देयर निवय आईटम जो इदर लिखा वो इधार आगिया है कि दोनों बनाना है कि जर्णल नहीं आएगा में अमरेंडम रिवेलेशन पड़ा हो जाएगा बच्चा पहले नॉर्मल जर्नल मारे फिर रिवर्स वाला मारे एक क्वेश्चन पच्चेस मार्क देना पड़ेगा उनको पिसिक्विस नेट आएग अरक जो इतना चीजी को है एक साल हटाने में गूंगी है लिखना हुआ अभी तक देखो जो हमने समझा कि एड्मिशन के क्वेशन को क्या स्टैप से करना चाहिए कहां पर आपको क्या रिक्वाइड नोट्स रहेगा गुडविल वाला पहले डिसकस कर चुके फंडामेंटल हो चुका था तो वहां पर आई एजिम की गुडविल आपको क्लियरिटी था अब प्रॉपर क्वेशन सब्सक्राइब करने से सब कुछ हो जाएगा क्या अब जिस स्टूडेंट का कैपिटल एड्जस्मेंट में प्रॉब्लम होय है जहां कैपिटल को कैसे किया जाता है क्लियर है आओ विल स्टार्ट विद इस इलस्ट्रेशन नमबर टैन आइवि फेज नमबर 8.83 लीना एंड मीना वेरीं पार्टनर्शिप बिजनस शेरिंग प्रॉफिट्स और लॉसस इन दर रेशियो ऑफ तू इस तू तू त्री यह उनका ओल्ड प्रॉफिट शेरिंग रेशियो है अब क्वेस्चिन में उनका बैलेंशिट दिया हुए ओके वैरी रिक्वाइर्मेंट पार्ट में क्या-क्या दिया है यू और रिक्वाइड तू शो दर फॉलॉइंग अकाउंट पी अनल एड्जस्टमेंट अले यह क्या अकाउंट यह तो भईया कहीं पढ़ा ही नहीं मतलब रिवेलेशन एकाउं रिवेलेशन का ही दूसरा नाम है प्र और फिर्स अपरिल टूटावजन ट्वेटी पैलेंशिट स दियावाय, 31 मार्श टूटावजन ट्वेटी फॉर्स अप्रिल तूटावजन ट्वेटी में क्या हुआ यह तो अडिज अड्मिट नीना इंटू पार्टनरशिप इविंग हरे बन फिच्छ इरीन फ्यूचर प सेक्रिपाइजिंग रेशियो तो निकालना ही नहीं पड़ेगा फिर अपने को सी ब्रिंग्स इन एटी थाउजन एज हर शेयर ऑप कापिटल गुडविल वाज वैलुड एट वन लेक्ट टाइम आप अप नीना यह वनले कौन सा गुडविल है टोटल फॉर्म सेल्फ जनेरेटेड गुडविल इसमें से जितना नीना का शेयर है वह लेके आएगा चीक है कितना हो गया वन लैक इंटू वन बाई पाइप कितना वी सजार प्रीमियम पर गुडविल नीना लेके आएगा है क्लियर है पार्टनर्स डिसाइड टो री वैल्यू दा एसेट सेस फॉलो अभी री वैल्यवेशन का कहानी बोल रहा है लेकिन सबसे पहले देखो नीना जो नया पार्टनर है वह अपना कैपिटल के लिए असी अजार तो लेके आ रहे है लेकिन गुडविल के लिए पैसा लेके आ और कि लिए अधी आगे देखो यहार री वैल्यू अ करने के लिए बोला है तो री वैल्यूएशन आकाउंट बनाने चुले मैंने क्या बोला था अधीशनल इंफोरमेशन बुला प्लांट को 40,000 कर दो कितना पांच जार से कम तो रीवेलवेशन का किस तरफ डैपिट साइड में लॉस हो रहा है एसेट कम हो रहा है डैटर्स 38 कर दो अभी कितना है 38400 तो डैटर्स को कम करना है तो टू डैटर्स डैपिट साइड आफ रीवेलवेशन आएगा बिकाज इडिज़ लॉस हां कि स्टॉक को कर दो 42,000 तो स्टॉक है 42600 चैसों से कम करना है एसेट कम होगा मतलब लॉस बिल्डिंग को 90 कर दो बिल्डिंग 60 है 90 लेके जाएगा तो 30,000 से बढ़ाना है एसेट बढ़ रहा है मतलब प्रॉफिट रीवेलवेशन का क्रेडिट में लिखेगा पर नीचर 20,000 कर दो 3500 से कम करना है एसेट कम मतलब लॉस बिल्ज रिसीवेबल को क्या कर दो 12,000 इसको भी कम करो या निए एक प्पांचक को करने का मतलब लॉस डैविट साइड में लिखेगा और वैस्ट कुछ बोलाई नहीं तो समझ में आगया रीवेलवेशन तो पहला क्या था पहला निकालना तो हमारे पास ओल रेशियो है कितना और इस क्वेश्चन में हमारा सेक्रिपाइजिंग रेशियो क्या है तू इस तू थ्री पहला काम डन ठीक है यह ओल्ड रेशियो में कौन-कौन पार्टनर था लीना एंड मीना एक नया पार्टनर आया है नीना जिसका शेयर है वन बाई फाइफ क्लियर अब एक्जाम में एक चीज़ ध्यान रखना एक प्वेश्चन पीएनल एडजस्टमेंट एकाउंट बोल रहा है तो आप लोग पीएनल एडजस्टमेंट एकाउंट वर्डी यूज़ करेगा रिव एड़ेशन की तरह है यह ज्यान रखना हम लोग हैडिंग जो लिखेगा पीएनल एडजस्टमेंट एकाउंट अब देखाँ क्वेश्चन ने क्या-क्या बोला था प्लांट की वैल्यू को क्या करना कम करने तो डिवैल्यशन के डेबिट में आएगा कितना से 5000 5000 से नुक्सान हो गया एक प्लियर है एक तेटर को क्या करना है कम करने 400 से और यह भी डेबिट में आएगा लेन स्टॉक का वैल्यू आपको क्या करने है कम करना है 600 से 600 उसके बाद में बिल्डिंग का वैल्यू क्या करना है तीस अजार से बढ़ाना है तो यह प्रॉपिट हो गया वाइब बिल्डिंग 30,000 नेक्स्ट आपको बोला गया पर नीचर का वैल्यू क्या करना है कम करना है तो पर नीचर वन थाउजन पाइप अंडड़ क्लियर है उसके बाद बिल्ड रिसीवेबल बारह आजार यानि 500 से कम करना है हमने रीवेशन कर दिया अब क्या चैक करना डेट जादा है या फिर फ्रेजीट साइड जादा है क्या आपका क्रेजिट जादा है इसका मतलब प्रॉपिट हो रहा है तो यह प्रॉपिट किसमें बढ़ जाएगा लीना और मीना में इंद रेश्यों तो पार्टनर्स कापिटल अकाउंट लीना अद मीना तोटल प्रोपित हो रहा है 30,000 माइनस 5,000 माइनस तोटल बाइस हजार का प्रोपित है ना थिवेज़ा था क्यों था प्रणीचर कितना था अचे हाँ प्रणीचर 3500 स्वाइज़ाई हुँ कि बीसजार का प्रॉफिट आ गया इसको तो इस्टू त्री में बाट देगा कि आठ अजार कि पाराज़ कि कि तरी इसे डाइब अब प्रिछले अदाइब दर्स नागता इस तो बात है तो खेला होता है जिन्दगी में पड़के सब जाओ एक्जाम में कौन सा लग आपको काम करेगा पता नहीं आपको गवर करके जाओ कि अपना काम है पढ़के जाना और चो पढ़ रहे हो एकदम क्लारिटी के साथ पढ़ो अगला स्ट्रेप क्या पहले ही बताइब पार्टनर्स कापिटल एकउंट बनाने है अ हां यह ने रहा हाद में वाओ प्रेंगजिए बिए अ आपके अ और गवाद में अ सबसे पहले क्या करना है ओपनिंग बैलेंस लिखेगा तो लीना और मीना का ओपनिंग बैलेंस इस्टी ताउजन एंड वन लेक्ट 40 ताउजन ओके वेरी गुड लिख दिया नेक्स्ट का प्रॉफिट लॉस ट्रांसफर करना है प्रॉफिट हुआ था तो रिवेलवेशन क्रेजिट साइड में आजाएगा पार्टनर्स कैपिटल के वाई रिवेलवेशन एट थाउजन टूएल थाउजन क्लियर है एकदम स्टेप बाई स्टेप इसके बाद क्या इसके बाद हम लोगों को चेक करना था बैलेंस शीट में कोई भी एक्यूमुलिटेट प्रॉफिट्स एंड रिजर्व्स है क्या तो बैलेंस शीट में कोई भी एक्यूमुलिटेट प्रॉफिट्स एंड रिजर्व्स है यस है जन्रल रिजर्व जन्रल रिजर्व है 40,000 का और क्वेशन कुछ नहीं बोल रहा तो हम लोग क्या करेंगा को एड्जस्मेंट नहीं से रिलेटेट इट विल बी डिस्ट्रिब पाइज है प्रोविदेंट पंड इस नौट रिजर्व इस अलाइविएटी अप्रॉप वह सब भी सब्सक्राइबरेटिंग तो यहां चैन्रल डिजर्व अपन बाट देगा क्यों चाहिए एट दे हैंड आप दे यरी होता है सारा काम कि जैनरल रिजर्व बाट देंगे हम लोग ओल्ड पार्टनर ओल्ड रेशियो में क्योंकि उनीक है तो मैंनत का है यह क्लियर है यहां तक कि यहां तक कोई डाउट किसी को हमने यही स्टेप सिखा था पार्टनर कैपिटल में पहले ऊपनिंग बालेंस डालेंगे उसके बाद में प्रीमियम पॉर गुडविल देखो नया वाला पार्टनर तो लेके नहीं आ रहा तो हम लोग क्या इंट्री पास करेगा नीना कैपिटल अकाउंट डेट कितना लेके आना चाहिए उसको और यह मिल जाएगा सैक्रिवाइजिंग पार्टनर टू लीना टू मीना सैक्रिवाइजिंग रेशियो भी टू इस्टू ट्री है तो बीस अजा डिवेड़ वे पाइफ इंट्राउजंड ट्वेल थाउजंड यह एंट्री होगा हां यह होगा क्लियर है तो हम लोग क्या लिखेगा पाई नीना कैपिटल कि लीना को मिलेगा आठ हजार और मीना को कि बारा जार कोरेस्पंडिंग ली डैबिट सैड में लिखेगा टू लीना एंड मीना नीना ने कितना दिया तो उसका कैपिटल काम हो जाएगा हां एक साथ में दिखा सकता है टू-लीना कैपिटल आठ अजार तू मीना कैपिटल बारा अजार वैसे भी दिखा सकता तुम लोग अप फिर वह क्या किया था अपना पैसा तो लेकर आया ना धंदा में इख से पीटल लेके आया है वह कितना लेके आया है यह अशी आज़ार कि क्लीर यहां तक कर लिए हमने हैं अब क्यूइस्टन में क्वेश्टमेंट ऐसा कोई पॉइंट ही नहीं इस वाइसराइब कि जितना हमने वाइस्टन पड़ा तो कुछ नहीं है तो capital adjustment होगा नहीं कि डारेक्ट बैलेंसिंग कर दो कि लीना का बैलेंस कितना आ रहे हैं 92 और उसका 188 वानिव दिसका 16 वानिव दिसका स्मूथ ले नेक्स्ट बनाना होता है बैलेंसिट मेरे साथ बनाना हडवड़ी मत करना बैलेंसिट में पहले तो देखना कि इसमें लिखता क्या क्या बैलेंसिट में लिखोगे आफ्टर यह बाहर जो भी गुड़विल होता है वो शेल्फ जनुड़िसट है बाड़ अब वांड़ मेंड बनाटेंटय नहीं बोला तो पांड नहीं बोलेगा तबी बाटेगा बोला है तब बाटेगा था क्या पाप बैलेंशिट के अंदर में कि यहां कोई लिखावा होता तो वह बढ़ जाता बिट्विन लीना इन मीना इन रेशियो तू इस्टू ट्री ओल्ड पार्टनर ओल्ड रेशियो में एसेट दे रहे तो उसका कैपिटल का डैबिट साइड में लिखता तुम लोग फूर उनका कैपिटल कम हो जाता पर यहां कुछ है नहीं कि क्लियर है अरे अभी तो थोड़ा दिर पहले बताया हरं ले पर इसले लिखाया हम आख की कोई इसेट साइट का पार्ट तुम पार्टनर को दो दोगे तो उसका कैपिटल कम होगा तो कम होगा तो डेबिट होगा और कोई भी बिजनस का लाइबिलिटी तुम पार्टनर्स को दोगे तो उसका कैपिटल बढ़ेगा कि अब देखो पैलेंशीट में क्या क्या गलतियां करता सबसे पहले उसका है बैलेंशीट हमें से बताओ कि इस आप्टर नीना या जो भी पार्टनर उसका एड्मिशन के बाद का बैलेंशीट है पिर एजएट कौन सा डेट का यह फॉर्स्ट एप्रिल का है बहुत परक है उसके बाद ने तुमने बिजनस में बहुत सारा रिवालिवेशन कर दिया फॉर्स्ट अप्रिल को पार्टनर आने के बाद तुम सारा काम कर रहे हैं कि आफ्टर नीना एड्मिशन और नीना एक तारीक को आया है 31 जाच चुका तो सारा काम लोग फॉर्स्ट अप्रिल को कर रहे हैं द्यान रखना डेट येस अब ध्यान रखना एक्जाम में जो बैलेंशिट दिया हुए बस उसी के मदद से उसी के मदद से आप लोग क्या करना बैलेंशिट को ड्राप करने पहले बिल्डिंग दिया हुआ हम लोग बिल्डिंग लिख लेगा विट चेंज जबाल भी कोई भी मिस्टेक नहीं होगा आपसे जैसे बता रहा हूं दिमाग में रखना बिल्डिंग नाइंटी हो चुका था प्लांट का वैल्यू हो चुका है मेरा फॉट्टी को पर्णीचर का वैल्यू कि इस अजार कि कि उसके बाद डेटर्स का वैल्यू कि थर्टी एट कि बिल्ज रिसीवेबल कि अब कि इस टॉप कि पॉट्टी टू कि बैंक कि बैंक में चेंजेज हुआ है कि कि सेवेंटी एट थाउजन का बैंक बैंक बैलेंस था फिर नया वाला पार्टनर रस्टी अजार रहे ना लेके तो कोई कुछ गया है नहीं है कि क्या चीज़ का गया उन लोग पार्टनर लेके थोड़ी गया है विट्रॉव थोड़ी किया है विट्रॉव करता बिजनस में तो अभी भी बैंक बैलेंस में पढ़ा है प्पैट में neera ला पार्टनर अश्या लाया तो बैंक में कितना अघरो गया है और लेनक से कुछ गया तो नहीं है कि ऊसी यह लिफिल्न लिवारव गव्मुरी यह बैंग्स है नियदर कैपिट्र लीना मीना और नीना हो जाएगा लेना का बैलेंस कितना है libro टूटल कितना इंचर्मिंट इसको तो उड़ा दिया हमने क्रेड़िटर 42600 आज भी उतना ही है इसका भी कुछ नहीं किया हड़ड़ी मत करना सुनो अभी मेरी बाद यहां तक कर लो बराबर आजाओ मेरे फिर सुनना कि कैसे चेक करते हैं नो हड़ड़ी कभी भी नहीं करने का एक्जाम में पेशन्स के साथ पेपर सॉल्फ करोगे तभी विक्टरी मिलेगी सबने किया अब जो पुराना क्वेशन में बैलेंशिट दिया है उसका सारा फिगर्स लिख दिया कभी कभी कुछ चीज़े हम स्किप कर जाते हैं तो उसके लिए फिर से एडिशनर इंफोर्मेशन देख लेंगा एडिशनर इंफोर्मेशन में हमें रिवेलेशन का इतना काहानी बोला था और इन सबका इंपक्ट हो चुका गुडविल का इंपक्ट हमने डाल दिया पार्टनर कैपिटल लेके आया उसका हम डाल दिये यानि कुछ छूटा नहीं क्योंकि जब कभी-कभी अन्रिकॉर्डड एसेट और अन्रिकॉर्डड लाइबलिटीज या प्रोविजन वो डाउटफुल डेट्स का पॉइंट होता है वो तो यहां होता है वो यहां तो होगा ही नहीं ना तो वो स्कीप होने का चांसे उसके लिए आप क्या करोगे एक बार एडिशनल इंफोर्मेशन फिर से रीड कर लोगी कोई कुछ छूट तो आप बैलेंशीट को मैच कर दो क्या दोनों साइड मैच हो रहे हैं पूर लेक पूर लेक पूर लेक तो इजी एडमिशन आप पार्टीज नहीं पर तो रिवेलेशन में भी दिखाना था दूएल एंट्री हर चीज़ का होना पड़ेगा मेक श्यूर कि बैलेंशीट के बाहर जो भी लिखावा होता है उसका डबल एंट्री इपक्त दूएल इंपक्त तो होगा ही होगा कि वही तो बोला क्या क्या होता ओल्ड पार्टनर ओल्ड रेश्यों में बाट देता कि यह बगवान मैंने क्यों बोला यहां पर कि गुडविल यदि बैलेंशीट के अंदर है तो बाट देना हां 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 सिम्पर है इक तो बेसिक प्वेश्चन था और एक प्वेश्चन देखता है रिदम है या नहीं हम लोग के अंदर में एलपा इन बीटा पार्टनर्स है नेमली मेटा केम बोलके शेरिंग प्रॉफिट्स और लॉसस इक्वली यह उनका बैलेंशीट दियावा है नीचे में अडिशनल इन्फोर्मेशन है बोल रहा है उन लोग क्या बोल रहा है ते अग्रीट तो एड्मिट क्यामा अस पार्ट कि ही शेल हैव वन सिक्ष यह इन फ्यूचर प्रॉफिट्स उसको वन बाई सिक्स देगा एंड क्वेशन न्यू रेशियो खुद निकालके दे रहे मतलब हम लोग को सैक्रिपाइजिंग रेशियो चाहिएगा इतना काम हो गया रिक्वाइर्मेंट पार्ट पढ़ लेता है रिवेलेशन पार्टनर्स कैपिटल बैंक एकाउंट बैलेंशिट आप्टर एड्मिशन मतलब हम लोग वैल्यूज को अल्टर कर सकता है कोई प्रॉब्लम बोला नहीं है क्वेशन ने सबसे पहला स्टेप क्या है कैलकुलेशन और गेनिंग सैक्रिफाइजिंग रेशियो कैलकुलेशन और गेनिंग सैक्रिफाइजिंग रेशियो अल्पा का ओल रेशियो वन बाई टू एक्वली दाना और बीटा का ओल रेशियो वन बाई टू मिनिम्मम दो पार्टनर तो होना ही होगा अब देखो ओल्ड रेशियो पता न्यू रेशियो त्री इस्टू टू इस्टू वन यानि त्री बाई सिक्स कि टू बाई सिक्स कि यामा का तो पूरा का पूरा वन बाई सिक्स क्या है गेन है अब देखता है यहां पर क्या हो रहा है तो जीरो हो गया मतलब इसका तो निल इंपेक्ट और इसका वन बाई सिक्स क्या आ रहा होगा इसका मतलब बीटा सिर्फ क्यामा को गेन हो रहा है और अलपा का निल बटा सन्नाटा जैसे पहले था अभी भी वैसा ही है क्लेर है यहां तक कोई डाउट शक तुप दुविदा पीड़ा कर्ष्ट आनी जैसे वह गीता मां याद किया था स्टुपेंट पेंटापूलस फेंटास्टिक पोफोंट्स पेंटाफूलस फेंटास्टिक कि पोफोंट्स पाहला स्टेप डन नेक्स्ट और प्वेशन रीट करके चेक करना क्या वैल्यूस को अल्टर करना है क्या एमें सअтории प्लस माइनस कुछ लिखना ही नहीं ब्रैकेट में बस लिख दो कि ये गेन कर रहे है से क्रिपाइस करें क्या है कि हाँ और करना है तो टेंशन है नहीं नॉर्मली जैसे क्वेशन साल करते करेगा थर्ड स्टेप में क्या सीखा था वी विल प्रिपेर रिवैलेशन किसकी पूरा वन शॉट में आपका एड्मिशन हो रहा है किसी को भी फिर से एड्मिशन को डाउट होगा पास्ट परवर्ड करके सुन लेना पूरा एड्मिशन कवर अप हो जाएगा इसलिए अच्छे क्वेशन से मैट के वह कवर होते तुम रिवैलेशन का एक्जाम में कोई भ एक दिन में उतनाए खाओ जितना रिटेन जाय सकते है अब देखो पहला वाला पॉइंट क्या रिवैलेशन से रिलेटेड है क्या नहीं यह है नहीं यह है नहीं यह तो कौन सा गुडविल है यह यह फॉप जेनेरेटेड यह फॉप का गुडविल है न नया गेंग पार्टनर वाला शेर है फॉप का गुडविल है तो गेंग पार्टनर कितना लेके आएगा 3 लैक इंटो 1 बाई 6 50,000 लाएगा और यह किसको मिलेगा सिर्फ सैक्रिफाइजिंग पार्टनर को और यहां सैक्रिफाइजिंग पार्टनर कौन है बस उसी को मिलेगा तैन यहां तक तो कोई काम नहीं है अब मेरा काम सुरू होता है रिवेलवेशन का फैक्ट्री बिल्डिंग इस टू भी एप्रिशीटेड बाई 20 परसेंट यह सिर्फ डेखो हमेशा एग्जामना वाही और टू पे फोकस कर लें मतलब होता है इतने से तू का मतलब होता है इतने तक तो आप 20 बिल्डिंग को बढ़ाना है बिल्डिंग किदार रहें 20 परसेंट से बढ़ा देगा एका पोल्लेक्स सेवेंटी एट ताउजन्ड का 20 परस कि नाइन्टी पाइव सिक्सेंड़ेड तका तक मस्त कल अंदर कि आगे बोला इन्वेंट्री इस री वैल्यूडेट सेवेंटी थाउजन इन्वेंट्री था कितने का सेवेंटी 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 पॉट्टी और उसको बना दिया हमने सब्तर हजार का तो कम कर दिया एसेट को एसेट कम होते ही नुक्सान हो गया दंदे में साथ हजार 400 रुपे का डैबिट साइड में रिकॉर्ड कर लेगा अपन क्लियर है नेक्स्ट मशिनरी तु बी अप्रिशिएट बाइ 20 परसंट तो मशीन का वैल्यू बीस परसंट से बढ़ा दो 3,41,000 का था उसका बीस परसंट अज़ा 7,740 है स्वारी अब मशिनरी को बढ़ाना है तो पाइदा हो गया 68 200 से पढ़ा दिया हमने पुश है नेक्स्ट बोला है ओफिस फर्नीचर को रिवैल्यू करो 50,000 पर ओफिस फर्नीचर है 55,850 और उसको कम करना है तो लॉस हो गया तो अपिस फर्नीचर 5850 प्लियर है नेक्स्ट बोला अफ दे ट्रेड रिशीवेबल रुपीज 3,2,1,0 और बैट बैट मत्ब डूप गया बैट तो पहले डेटर को कम करो करेगा तो टू डेटर्स प्रेकेट में लिख देगा बैटेट्स बैलेंशिट में जो है वो नाम यूज कर लो तो ट्रेड रिशीवेबल लिख लो कि बैकेट में बैटेट दिखा दिया 3,2,1,0 कि क्लियर है यहां तक है अब हमरे डेटर थे कितने हैं कि इससे 3,2,1,0 तो गया बचा कितना है 5 परसेंट प्रोविजन बनाना है तो प्रोविजन पॉर बैटेट्स एक लाग चालीस अजार का पांच परसेंट साथ अजार लाइबिलिटी पढ़ रहा है मतलब लॉस क्लियर यह भी हो गया यह भी हो गया देर इस नो एक्ट्व लाइबिलिटी टेक तो वर्कमें तो यानि हमने एक वर्कमें कंपंसेशन पंड बना रहा है उसके बारे में बोल रहा है वो तो एक्क्यूमुलिटीव प्रॉफिट्स रिजर्व का पार्ट है ना इसको रिवल्वेशन में कंसिडरी मत करो पार्टनर्स कैपिटल में काम करेगा उसका तो बाकी सारा पॉइंट कदम तो रिजर्व से पैसा निकालता है कुछ भी करो वर्क्मेंट कंपनसेशन पंड बढ़ाएगा क्यों लोग कभी बढ़ाएगा नहीं उसके लिए से वैल्यू दिया वारेगा यदि क्लेम है तो हमारा रिजर्व से पैसा कम हो जाएगा बचावा पैसा हम लोग पार्टनर्स में बाट देगा और यदि क्लेम वैल्यू ज्या का लाइबनिटी है ना वो लॉस में आजएगा रिवेलवेशन एकाउंट का डेवीटी क्लियर है कि टू वर्क्मेंट कंपनसेशन क्लेम अभी यहां पर कितना आया प्रॉफिट आ रहे है या लॉस आ रहे है तो प्रॉफिट किसको बटेगा ओल्ड पार्टनर ओल्ड रेश्यों यहां मत बोल देना सैक्रिफाइजिंग पार्टनर 70,000 70,000 1 lakh 40,000 तरनर एवालवेशन नेक्स्ट टेप क्या है अच्छी आपले लेगी ओल्ड पार्टनर डेवलेशन नेक्स्ट आपक्या है कि सबसे पहले क्या करना है कि ओपनिंग बैलेंस कि एक्सपर्ट हो गया रहे तुम लोग तो तो तीन लाट दो लाट कि पिलेग्ट टू लाइक पिर क्या करना होता है री वैलेशन का प्रॉपिट लॉस ट्रांसफर करेंगे तो प्रॉपिट है तो क्रेजिट साइड में आ जाएगा री वैलेशन सेवेंटी थाउजन सेवेंटी थाउजन क्लियर है फिर क्या करना था है एक्क्यूमुलिटेट प्रॉपिट्स इन रिजर्फ देखो बैलेंस चिट में है क्या एक है जनरल रिजर्फ लाइबिडिटी साइड में एक है वर्कमेन कंपंसेशन फंड फंड मिन्स रिजर्फ ही होता है एसेट साइड में तो ऐसा कुछ लिख नहीं रहे यह दो ही है और दोनों के बारे में कुछ पॉर्प नहीं रहेगा नहीं जब क्लेम नहीं तो कहीं यूज नहीं आ रहा ना हम क्लेम होता तो माइनस करके जो बचता वह हम लोग पार्ट नरस में बाटता कि तो जंडørल डिजर्फ कितना था तो दोनों पार्टनर में बढ़ जाएगा ओल्ड पार्टनर ओल्ड रेशियो कि नप्य अजार नप्य अजार कि वाइव वाप्मेन कंपन्सेशन पॉंड कि थाड़ी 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 हो गया बैलेंशिट कभी काम अब और क्या बच्चा है अब प्रीमियम पर गुडविल और वो जो कैपिटल लाया होगा तो प्रीमियम पर गुडविल हमने निकाला था 50,000 क्या वो लेके आ रहे है क्या ला तो नहीं रहे लिखानी क्वेश्चन में कहीं पर तो उसके चापिटल से लेगा बाई ग्यामाज कैपिटल चीक है कुछ से लेगा और किसको मिलेगा ये पीटा को कितना था और इधर लिखेगा वो तू बीटाज कैपिटल एंड ग्यामा कितना पैसा लेके आ रहे है कैपिटल का दो लाग पचास हजार रुपए नहीं पैसा तो कैपिटल का दो उतना ही ला रहे है प्रीमियम पर गुडविल नहीं लाया इसके लिए हमने उसके कैपिटल को कम कर दिया क्या करना था कैपिटल एडजस्टमेंट है या नहीं कुछ पॉइंट ऐसा दिया वह नहीं कैपिटल को एडजस्ट करना है तो हम लोग क्या करेगा नॉर्मल बैलेंसिंग करेगा यह आरा ना क्रोस्ट वरिपाई कर देना जा आरा ना इता यह यहा जाना है यहां यहाद एग्टों मुटके बाति प्रेश्ट में करना गयाकर नहीं कर को यहाया यहादूम्हां एड़िए कि दन कि दन कि दन कि दन कि बैंक एकाउंट बनाने बूला कि देखिया रहां कुछ हुआ ही नहीं है ओपनिंग बैलेंस कितना है बैंक का पॉर्टी पॉर्टी फॉर्ट फिर बैंक में ग्यामा पैसा लेके आ रहे हैं और बिजनस से पैसा गया नहीं है तो यही आपका क्या हो जाएगा लोजिंग बैलेंस बैलेंस बालने शीट अप्र ग्यामाज अद्मिशन में लिखना है कि मोधी जी को हम दरखास करेगा कि 15 अगज़ चब्विस जन्वरी में तुम्हें सम्मान के लिए और आइपा और ऑस्कर वालों को भी हम बोलेगा कि अधर भी तुमको पुलाएं अब बैलेंशिट बनाएंगे विद्धा है और बैलेंशिट बनाएंगे विद्धा सबसे बेले फैक्टरी बिल्डिंग ता उसका वैल्यू हमने चेंज कर दिया तो तो फैक्टरी बिल्डिंग 573 600 20% से बढ़ा दिया था नेक्स्ट प्लांट एंड मशिनरी क्या किया था आपने इस परसन से इंक्रीज कर दिया तो इंक्रीज वैल्यू लिखेंगे और ऑफिस पर नीचर क्या किया कि पचाइज़ार का री वैल्यूट कम किया थामने है नेक्स्ट है इन्वंट्री थामने है तर आजर नेक्स्ट ए रेचिवेबस 143 2 1 0 minus bad debts 3 2 1 0 minus provision for bad debts 7000 दिखाना पड़ेगा 1,23,000 bank 294 200 asset side cut-off liabilities में capital होगा alpha का balance है 4,000,000 beta 4,000,000 4,000,000 त्यामा 2,000,000 11,30,000 पिर जड़ेश्ड गया पिर जड़ेश्ड गया वक्मन कंपनेश्ड पंड गया 2,078,000 और एक है trade payables एक लाग बाइस हजाद अधिशनल इंफोर्मेशन चेक कर लो क्या कोई ऐसा है जिसका dual impact हमने किया नहीं है अधिशनल इंफोर्मेशन चेक कर लो अधिशनल इंफोर्मेशन चेक करता ना बैलेंशन में लाइबरीडी साइड में आता वॉक्मेन कंपनसेशन क्लेम बोलके कि ऐसी टाइम पास करने को कि पेपर सेटर का लखी नमबर एट तैसले हीट पॉंट डाव दिया साथ है मैं उसको हम साथ साथ है वाला फिलिंग आ रहा था उसको संब्सक्राइब ग्रे विप्टीन लेग ट्रटी तॉशंड स्वाज पुरा सा अन्वर्याप्र यह पुराबर सा कमपट में वैं एड्मिशन को लेके नहिसेंट प्राक्तिकल क्वेश्यं नंबर बान रैक्तिकल क्वेश्चन नम्बर एंडजएंग नंबर वन में क्या दिया है दपॉलाइंग वास्ट पालेंग शीट अफ एपी एंसी वेर इक्वल पार्टनर्स ओन जन्वरी वन टूटाउजन ट्वेंटी थी के प्रॉपिट रिंग रेशियो गया इंका वन इस्टू वन इस्टू वन नीचे क्या बोल रहा है दे एक्री टू टेक डी इंटू पार्टनर्शेप और गीविम वन बाइपोर शेरिंग प्रॉपिट ओन दॉप्ट यह टूम्स बता दिया लेकिन यह नहीं पताया पूरे क्वैशन में कि new रेशök क्या है और नहीं यह बताया गया कि नया वला पार्टनर को कौन सा पार्टनर कि इतना सैक्रिफाइस करेगा तो वाट विल वी ऑवर सैक्रिफाइस रेशियो अब आगे बोल रहा है डी शुट ब्रिंग इन 6,000 फॉर गुडविल एंड 10,000 एस कापिटल यह 6,000 क्या है प्रीमियम फॉर गुडविल कैन यू टेल मी वाट वाट वाज दगुडविल अब दी फॉर्म का गुडविल था चॉबिस हजार एव वन फॉर सिक्स ताउजंड होता है तो पुरा कंप्लीट कितना होगा सिक्स ताउजंड इन्टू पॉर बाइवन 24,000 फॉर्म का गुडविल था वन हाप अप तुडविल शेल भी विट्रॉन बाई ओल्ड पार्टनर नहीं समझ में आया क्या है यह यानि जब पार्टनर जब नया वाला पार्टनर गुडविल लाएगा हम लोग वह सैक्रिवाइजिंग पार्टनर को दे देगा उसका एकाउंटिंग एंट्री क्या होगा पहले मुझे यह बताओ वो लाया सपोस्ट बैंक एकाउंट डेबिट छेजार टू एट पी सी दो अजार अब क्या बोल रहा है जितना गुडविल उनको मिला है उसका वन हाफ उन लोग विड्रॉव कर लेगा तो एंट्री क्या होगा एडविट बीडविट सी डविट टू हजार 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 है कि एन अच्छी सब्सक्राइब क्लियर रही है पॉइंट अगे बुला इन फरनीचर को डिप्रिशिट करना कम करना एं अ लाइबिलिटी अप रुपीस थर्टी नंडेट बी क्रिएट अगेंस बिल्स डिसकाउंटेड यह सब रिवेलवेशन का बात कर रहा है यह तीनों पॉइंट रिवेलवेशन का है यह यह और यह आगे क्या बुला अधर देन कैश नौट तो बी अल्टर्ड ओमाई गॉड अल्टर ही नहीं करना मतलब रिवेलवेशन का इंट्री पास नहीं कर सकता विगॉज यह आपने जर्णल एंट्री पास कर दिया उसका तो इंपक्ट बुक्स में जाएगा रिवेलवेशन का इंट्री आपने पास किया तो उसका इंपक्ट जर्णल एंट्री बिजनस में पास होते उसका इंपक्ट लेजर में जाता है और लेजर से पाइनल एकाउन में जाता है तो इसका मतलब यह रिवेलवेशन का हम लोग को कुछ करना ही नहीं है करेगा हम लो लॉस ऑन रिवेलवेशन विल बी एडजस्टेट बिट्विन पार्टनर्स एस पर देर गेनिंग सैक्रिपाइजिंग रेशू ठीक है अब यहां पर हम लोग वोकिंग नोट में कैलकुलेट करेगा प्रेशन ने आपसे रिवेलवेशन एकाउंट मांगा गदा है बने गई न लग रहे हैं इनको मांगना था प्रिपेर पार्टनर्स कैपिटल एकाउंट यह प्रिंटिंग एरेर है यहां पर हो सकता है इन्होंने मेमोरेंडम रिवेलवेशन से सॉल्ट किया है जरूरी नहीं है यदि आपर रिवेलवेशन है सुनो अब एक्जाम में इसा आरहा है कि रिवेलेशन बद जब वैल्यू उस्को अल्टर करना ही नहीं है और फिर भी क्वेशनी एकाउउं मांग रहे इसका मतलब वो मेमोरेंडम और एकाउंट मांग रहा है हमारे बैलेंशित की वैल्यूस को अल्टरेशन होता ही नहीं हम पहले जो डैबिट करते हैं वही चीज़ तो क्रेडिट कर देते ना तो वैलूस अल्टर कहां हुआ हुआ नहीं तो हम लोग से यहां पर मैम्मौरेंडम भी वैल्वेशन मांगा है अब पहले में बीना रिवैल सबसे पहले क्वेशन में क्या चाहिए है एक सेक्रिवाइजिंग रेश्यों कि वह क्या है कि नेक्स्ट क्या बनाना होता है क्वेश्टन करना ता रीड कर लिया पता कर लिया वैल्यू जाल्टर नहीं करना तो सारा काम गेंट सेक्रिवाइजर में होगा थर्ड है रीवेलेशन गैलकुलेशन और प्रॉपिट और लॉस और रीवेलेशन अब हम को वरकिंग नोट में ही नहीं करेंगे एक तरीका तो यह क्या बुराता स्टॉक और पर्णिचर को किरा ओ तो इससे फाइदा या नुकसान है स्टॉक को कितना डेप्रीशेशन करने है एक वारा सुप नुकसाने तो माइनस में नुकसाने तो माइनस में फिर डेप्रीशेशन और कि दर्स परसेंट यह भी लॉस कि नेक्स्ट है लाइबिलिटी को बुक्स में लेके आना था तो यह भी नुकसान है कि तेरा सो कि नेक्स्ट बिल्डिंग को 40,000 मतलब 15,000 से बढ़ाना है कि नेक्स्ट बिल्डिंग को 40,000 मतलब 15,000 से बढ़ाना है तो ने अधिक क्या है पॉजिटिव को बारा जाए कि कि जब हमने कोई लेजर बनाया नहीं तो यह ओल्ड पार्टनर ओल्ड रेश्य में जाए गए नहीं इसको क्या करेंगा एड़िजस्ट करेगा बिट्विन पार्टनर्स ऐसे रही में गूप अगूद प्रटनर्स अग पर देर गेनिंग सैक्रिपाइजिंग रिशु तो इसका जर्नल एंट्री क्या होगा गेनर कौन था दी इस कापितल अकाउंट डबिट तू एस कापितल तू चापितल डी कितना गेल कर रहा है वन फोर्थ कानी खतम रिवलवेशन रिवलवेशन इस दाओ मांगे पर में रिवलवेशन नहीं मांगता तो चलता तो अगे जों एक प्रमेंटके से से match वलवेशन में मांगा रिवयलवेशन थेटीग कि किसी को डाउट है उपर वाला में जभी भी क्वेशन आपको बोले वैल्यूज अल्टर नहीं करना तो जो भी प्रॉपिट लॉज जो भी एक्कुमिलेटिट प्रॉपिट्स और रिजर्व होगा वह होगा एस पर गेनर टू सैक्रिपाइजर क्लियर है कि क्या कि लिखा है माना का है कि स्टॉप बारा सुख पर नीचर पांसो फिर क्या था एक लाइबिलिटीज फॉर बिल्डिस्काउंटेड तुमने एक बिल्डिस्काउंट करवा रखा था बैंक से अब सामने वाला बंदा बैंक को पेमेंट ही नहीं कर रहे है तो तुम्हारा लाइबिल्डिटी आ जाएगा तुमको बैंक को देना पड़ेगा बिल्डिटीज में पढ़ाता हमने हाँ सीधा वाला नॉर्मल वाइब बिल्डिंग पंद्राजार अभी क्या करेगा इस ओल्ड पार्टनर में बाट देगा है इस पर देर ओल्ड रिश्यों कि इतना आएगा इस पर थाउजन पोर ताउजन फोर ताूजन फॉर ताउजन इस को इसको करवाने कर दो कि इसको करवाने का कोई लॉजिक नहीं नॉर्मली भी तो कर सकते हैं वर्किंग नौट में निकाला गेने टू सेक्रिवाइजर सिखाना उन लोग वही चाह रहा है गेने टू सेक्रिवाइजर बड़ क्या अगर एक्जाम में मांगी लिया एकाउंट बनाओ तो बनाना तो प लेके जा सकता बट अधर नए ओपोजिट स्ट्रीम और वो लोग खुद देता है इस उतना नौलेज होगा कि उसको जिस सरफ लिखने बोलेगा वह दरी लिख देगा तू नहीं रे मदद करने में क्या ही हो तो लोगो सल्मान कान का मूवी नहीं देखा किया जिसमें वह प्लॉप हुआ था हां कितना होगा यह यहां पर यहां पर देखो सारे पार्टनर्स आ चुके है तो बारह आजार कही है तो अब प्रॉपिट शेरिंग रेश्यों क्या है एक्वल हो चुका है कि तो कितना आजाएगा कि देखो अल्टिमेटली क्या हुआ पहले चार अजार से क्रेडिट किया फिर तीन अजार से डेबिट कर दिया तो अल्टिमेटली वन थाउजन क्रेडिट ही हो रहा है कि 4000 वर से क्रेडिट ही हो रहा है और कर लिए तो इतना अपलों को करना होगा न कि कि दुआ करो एक्जामीन आप से मेमेरेंडम रिवलेशन नहीं मांगे वाघिक है वैल्यूज्स नॉट्टिव बाला पॉइंट डाल दे वहां लोग निकाल लेगा पटापट किया रफ में लिखा कौन सा हाँ वह वरकिंग नोट दिखाना पड़ेगा यह द्यान रखना वो कंपलसरी है पुल्टा सब्सक्राइब टैन है लिखना है तो जर्णल मांगा था तुम से लिए कि अंदर में पार्टनर्स कापिटल नहीं मांगा बट स्टील हम लोग बनाएगा क्योंकि बैलेंस चाहिए हम लोगो पार्टनर्स का कैपिटल का तो वैसे निकालो के वरकिंग नोट में इससे जब बैटर है पना देना एक्जाम में पार्टनर्स कापिटल एकाउंट कैसे बनता है कि सबसे पहले कि बोलो ओपनिंग बैलेंस लिखेगा कितना ओपनिंग बैलेंस क्वेंटी फिप्टीन टैन हर बार मेरे को क्रेजिट साइड में लिखना पढ़ रहा है क्योंकि क्वेशन में लाइबिटी साइड में कैपिटल का बैलेंस है एक एसेड साइड में होता तो बैलेंस ब्रोट डाउन क्लियर है एं डेन नेक्स क्या करना होता है री वैलेशन का जो भी प्रॉपिट लॉस उसको डालना है तो सबसे पहले देखा हमने क्या किया था री वैलेशन को डेबिट करके टू पार्टनर्स कैपिटल था ना पाय री वैलेशन का मांने को लोग को बालन को अ ग कहरा बाल रहतं हो टा त रे रहतं हू जा ना हूँ पैंज क्राट आ लोग क्राट लॉर वैलेशन में ट्रोट दो अग्यां री त carta-and Sabr ंपिरह यह इसलिए बनाना सिखाए एक्साम में आता ना गया था काम माक्स गया पता नहीं यह क्या है यह क्या है यह क्या है लेजर में आया है तो इसका इंपक्ट फाइनल पोजिशन में भी तो आएगा कि इसलिए मैंने बनवाया में को पता था अच्छार करोगी पेपर में और फिर वह मार्क्स कार्ड देंगे हाँ बोलो है ठूंड़ना पड़ेगा ना कौन है बंदा तो इसके बाद क्या करना था एक्क्यूमुलेटिटिट प्रॉफिट्स अंड रिजर्व्स बैलेंशीट में कोई भी एक्क्यूमुलेटिटिट प्रॉफिट्स और रिजर्व्स नहीं है होता तो क्या करते यहां पर तो बैलेंशीट में एक भी एक्क्यूमुलेटिटिट प्रॉफिट्स और रिजर्व्स नहीं है इफ होता तो उसको ओल्ड पार्टनर ओल्ड रेश उसके बाद क्या करना है कि प्रीमियम पॉर गुडविल सब पहले तो वह पैसा लेकर आ रहा है कितना कैपिटल का प्रीमियम फॉर गुडविल इन लोग को मिला कितना कितना 2000 2000 2000 तो मतलब लेकर आ रहे है डी शुट ब्रिंग इन शिक्स थाउजन पॉर गुडविल एंट थैन थाउजन अब तो यहां बैंक के जगे टाम यूस करना कैश विकॉस बैलेंश इस व्हाइब का वर्ड कैश है अब इनको आपने दे दिया यह था मेरा प्रीमियम फॉर गुडविल अब इन लोग वापस विड्रॉव भी तो कर रहा है पहले मिला फिर लेके चला गया तो कैपिटल कम कर दिया इसके बाद कैपिटल एड़्जस्मेंट करना होता है क्वेशन में है नहीं तो क्या करेंगा बैलेंसिंग बारिश आगे कितना या बैलेंस एडी यह नहीं गाया हुआ है प्रॉप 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 26-4 22 हाँ बोलो इस पहले पूरा बटेगा फिर उसमें से आधा निकालेगा ना उन लोग व्याद रहता ही नहीं अपने को अपन क्वेशन पड़ता ही नहीं उसमें लिखावा है साफ साब फिर क्या होगा 17,000 12 7 अब अपन क्या करेगा बैलेंशिट बना देगा बैलेंशिट किस से बनाएगा पुराना वाला बैलेंशिट से इस अद्मिशन इस अद्मिशन लिखना नहीं होगा वा नोट लिख क्या जाना आप कैश में चेंज कर लें असल जो कैपिटल है वो हमने लिख दिया जो करेक्टेड कैपिटल है वो हमने लिख दिया वेंटीटीटू सेवेंटीन टुएल सेवन जो कैपिटल एकाउंट का बैलेंस इडि आया था यह चाहिए था तुमको तो इसी के लिए कैपिटल एकाउंट तो हमेंसा बना नहीं है अब बैलेंश में जो जो उसको चुक्चा कॉपी पेस्ट कर दो बिल्स पेबल तीन अजार क्रेडिटर छे अजार इसको चेंज कर दो कैश में क्या हुआ 1000 कैश बैलेंस था नया वाला पार्टनर लेके आया कितना सुल्ला अजार माइनस तीन अजार विट्रो हो गया तो टोटल इस पॉट्टीन थाउजन तुम्हारा कैश का बालेंस रहेगा तो तो अजार है अब चलता पूप ट्वेल थाउजन यह सब सेम रही गया कुछ चेंजिस नहीं होगा कि वस्कॉपी पेस्ट कर देनेगा पर नीचर पाइफ ताउजन बिल्डिंग 25 थाउजन अज़गा कि वस्कॉपी का बेंस रहे सेम पहते हैं कि वस्कॉपी का फ्रेश कुपी का आम सब्सक्राइब कवर्ड एंटार एडिमिशन ऑफ पार्टनर इप फॉलो दीस टैप्स तो आपको कुछ भी प्रॉब्लम ने होगा सारे एडिमिशन के सब्सक्राइब करना कोई भी प्रॉब्लम रहेगा उसको मेरे से डिसकर्स करना आप लोग पूछ सकता है कभी भी क्लियर है चलो बाबाए